हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग और स्वागत है आपका न्यूज़ एनालिसिस के वीडियो में। और आज संडे है तो ये पार्ट वन वीडियो है। मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा लेट है आज, मैं क्या ही बोलूँ, पर इसका रीज़न है आज मेरा इंटरव्यू का सेशन था, तो करीब सात घंटे का सेशन था, तो वो मुझे अटेंड करना था। और आपको भी मेरे ख्याल से समझ में आता ही होगा कि मैं उसको थोड़ा प्रायोरिटी अभी दूंगा, क्योंकि आ, मेरा ही टाइम मैनेजमेंट ख़राब था, मुझे दस बजे के पहले वीडियो डाल देना चाहिए था। पर ठीक है, आज के लिए आपने मैनेज किया। अब आगे चल के मैं कोशिश करूँगा कि मेरा जब सेशन रहेगा तो उसके पहले आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएँ और उससे दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो इसकी गारंटी मैं आप देता हूँ। और इसी से रिगार्डिंग मैंने कोट भी अपने साइड से ये कोट दिया है, मैंने किसी और का कोट आज इंक्लूड नहीं किया है। पार्ट टू वीडियो में मैं इंक्लूड करूँगा। तो आप देख सकते हैं कोट है हमारा, एक्सक्यूजेज don't get results. तो यहाँ सिंपल सा कोट है बहुत ही, कि आपके पास बहुत सारे एक्सक्यूजेज होंगे कि आप पढ़ाई नहीं कर पाओगे, या फिर अरे आज मेरा मन नहीं कर रहा है, अरे मैंने आज आठ घंटे का सेशन अटेंड किया है तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो ये एक्सक्यूजेज हैं बस, और कुछ नहीं। न्यूज़पेपर पढ़ना है और आज आपको मैं एंड ऑफ द वीडियो बताऊंगा, तो इसलिए आप वीडियो को देखते रहिएगा। तो एंड ऑफ द वीडियो मैं बताऊंगा कि आज जो मैंने सेशन अटेंड किया उसमें न्यूज़पेपर पढ़ने का कितना बड़ा बेनिफिट हुआ मुझे, ठीक है। मैं आपको एंड में पूरी स्टोरी बताऊँगा ताकि आप अभी से ही बोर ना हो जाओ, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग डिस्कशन शुरू करते हैं आज का, जो हमारे एफ ए क्यूज़ हैं, और जो नेक्स्ट वीडियो आएगा फिर उसमें हम लोग न्यूज़ एनालिसिस को देखेंगे। तो चलिए एफ ए क्यूज़ को देखते हैं। तो आज के जो तीनों एफ ए क्यूज़ हैं, तीनों कोविड नाइन्टीन वायरस से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो हम लोग एफ ए क्यू देख, को देखेंगे यहाँ पे है कि Kerala में वापस से सर्ज देखा गया है, तो उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे फिर उसके बाद वायरस के बारे में बताया गया है कि क्या कोरोना वायरस एक latent virus है। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट आ गया हमारे हमारे लिए कि latent virus क्या होता है, तो इसको भी पढ़ना हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद यहाँ पे एक जो Delhi में टेस्ट किया गया था, या फिर आप टेस्ट नहीं एक सर्वे बोलो, तो Sero-survey का वहाँ पे रिजल्ट्स दिया हुआ है। तो आखिर Delhi का जो Sero-survey किया गया उसमें क्या रिजल्ट्स आए हैं, तो उस एफएक्यू में उसको डिस्कस किया है। तो ये तीनों एफएक्यूज हैं और तीनों कोविड से रिलेटेड हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको पूरी तरीके से ज़रूर देखिएगा। और मैंने आपको जैसा बताया कि एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आज का मेरा सेशन क्यों इंपॉर्टेंट रहा और क्यों मुझे न्यूज़पेपर ने बहुत ज़्यादा फ़ायदा किया, ये मैं आपको ए टू जेड चीज़ें बताऊँगा पाँच मिनट में, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग एफ ए क्यूज़ को देखते हैं। तो यहाँ पे एफ ए क्यू का जो Question है वो है कि why have COVID nineteen cases surged in Kerala. तो अभी हाल फिलहाल में Kerala में भी सर्ज देखा गया है और वहाँ सिचुएशन ऐसी हो चुकी है कि वहाँ पे लॉकडाउन वापस से लगाए जाने की बात कही जा रही है, और ऐसा वैसा लॉकडाउन नहीं, टोटल लॉकडाउन लगाए जाने की। तो अब देखते हैं इसको, यहाँ पे रीज़न हम लोग देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पे सब हेडिंग में बताया है कि how has the state fared. तो अभी तक देख सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को इन्होंने किस तरह से हैंडल किया है, and have norms been flouted by the people. तो क्या यहाँ पे जो सर्ज देखा जा रहा है इसमें पीपल का इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया है। तो अब देखते हैं स्टोरी सो फार, मतलब अभी तक का कॉन्टेक्स्ट क्या रहा है। तो यहाँ पे अगर देखिएगा तो Kerala को, Kerala एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे हम लोग जानते हैं कि सबसे पहला जो केस है देखा गया था कोविड नाइन्टीन का, पहला केस वहाँ पे डिटेक्ट किया गया था। और यहाँ पे इन्होंने जो देख सकते हैं, यहाँ पे ही इन्होंने मेंशन किया है कि एक मेडिकल स्टूडेंट था जो वुहान से आया था, चाइना से, और वो पॉजिटिव आया, त्रिशूर में जब आया तो वो पॉजिटिव हुआ, ठीक है। तो जनवरी थर्टीएथ को पहला केस मिला था Kerala में ही।
फिर यहाँ पे वही है कि अगर आप देखिएगा तो उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि Kerala ने बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया और यहाँ बहुत अच्छे तरीके से माना जाता है कि COVID-19 पैंडमिक को इन्होंने बहुत ही ईजी तरीके से हैंडल कर लिया था। बाकी हम लोग आगे रीजंस देखेंगे कैसे किया उन्होंने। पर यहाँ पे क्या हुआ कि एक सुपर स्प्रेडर इवेंट हुआ, ठीक है। ये कौन से एरिया में हुआ, तो एक डेंसली पॉपुलेटेड कोस्टल विलेज है जिसको आप कह सकते हैं पुनथुरा, ठीक है, पुनथुरा में हुआ। अब आगे यहाँ पे बहुत सारे नाम हैं तो उसको हम लोगों को देखने की जरूरत नहीं, पर आप यहाँ पे विलेज को देख सकते हो कि एक कोस्टल विलेज पुनथुरा में हुआ जो कि तिरुवनंतपुरम सिटी के आउटस्कर्ट्स में लाई करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ही सुपर स्प्रेडर इवेंट के कारण क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे इन्फेक्शंस में स्पाइक देखा गया और यहाँ इन्फेक्शन में जो स्पाइक देखा गया है यह लोकल ट्रांसमिशन के थ्रू हुआ है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब प्रेजेंट सिनेरियो में क्या हो गया है कि जो भी Delhi केसेस आप देख रहे हैं ना वो लोकल ट्रांसमिशन से ज़्यादा है और इंपोर्टेड इन्फेक्शंस कम है। इंपोर्टेड इन्फेक्शंस का मतलब क्या होता है, जैसे दूसरे लोग किसी और स्टेट से आए हैं लेकर या फिर कोई और कंट्री से लेकर आए हैं, तो दैट इज इंपोर्टेड इन्फेक्शन, ठीक है। तो इसको आपको समझना होगा। तो अभी प्रेजेंट सिनेरियो में देखिएगा तो ये जो केसेस था करीब 6000 के आसपास जुलाई में था, ठीक है, ऑन जुलाई एट्थ, और प्रेजेंट सिनेरियो में देख सकते हैं कि केसेस 17,000 हो गया है, मतलब 11,000 बढ़ गया है। मतलब आप देखोगे तो 16 दिन, मतलब एक फोर्टनाइट में इतने सारे केसेस हो गए हैं। तो यही हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे वापस से एक सर्ज देखा जा रहा है Kerala के अंतर्गत, और इसी कारण से यहाँ पे एक चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं कि स्टेट वाइड शटडाउन वापस से किया जाएगा, पर अभी तक इस पर कोई डिसीजन नहीं लिया जा चुका है। तो अब जैसे ही होगा, कोई भी डिसीजन लिया जाता है तो फिर हम लोग न्यूज़ एनालिसिस में उसको कवर कर ही लेंगे। तो यहाँ बोला जा रहा है कि was Kerala's early success a fluke. तो क्या यहाँ पे जो अर्ली सक्सेस देखा गया था Kerala के द्वारा, क्या ये फ्लूक था, मतलब ऐसे ही हो गया, अंधाधुन हो गया, अचानक से हो गया, खुद से हुआ, जादू था क्या? तो ऐसा कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि जब नया नया पहला इन्फेक्शन आया था 30 जनवरी को, तो उसको इन्होंने काफ़ी ईजी तरीके से हैंडल कर लिया था, ठीक है। यहाँ पे पूरे जितने भी, मतलब यहाँ पे इन्होंने कस्टमाइज कंटेनमेंट गाइड, गाइडलाइंस बनाए, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग किया, प्रोटोकॉल्स यहाँ पे बनाए इन्होंने अच्छे तरीके से, और जो भी 3 इंपोर्टेड केसेस थे इसको इन्होंने हैंडल कर लिया, ठीक है। आगे फिर बढ़ते हैं। फिर इसके बाद क्या हुआ कि चूंकि यहाँ पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही पर्सन था, और भी पर्सन इन्वॉल्व थे, तो उस कारण से यहाँ पे नंबर ऑफ केसेस बढ़ने लगे और फिर धीरे धीरे ये 500 के आसपास पहुँच गया, जिसमें 33% देख सकते हैं कि लोकल स्प्रेड था, ठीक है। अब क्या देखते हैं यहाँ पे कि Kerala ने इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज किया। तो आखिर कैसे? तो Kerala में हम लोग जानते हैं कि दो नीपा वायरस आउटब्रेक ऑलरेडी हो चुके हैं और नीपा वायरस आउटब्रेक भी ऑलमोस्ट थोड़ा बहुत सिमिलर रहता था इसके कारण, ठीक है, जैसा कोरोना वायरस है तो थोड़ा सिमिलैरिटी होने के कारण और उससे रिलेटेड जो भी मैनेजमेंट स्किल्स था उसी को यहाँ पे यूज़ करके उन्होंने जो भी यहाँ पे इंडिजिनस टेक्नोलॉजी था वो सारी चीज़ों को यूज़ करके कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग किया, साथ के साथ कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के बेसिस पे यहाँ पे, यहाँ पे स्पेशियो टेम्पोरल डेटा बनाया, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा स्पेशियो टेम्पोरल डेटा क्या है, तो स्पेशियल टेम्पोरल डेटा कि उसका फैलाव कैसे है, कौन से एरिया में ज़्यादा केसेस है, कौन से एरिया में कम केसेस हैं, कहाँ से कहाँ तक जा सकते हैं, तो यही हो गया स्पेशियल, स्पेशियो टेम्पोरल डेटा।
इसके अलावा यहाँ पे वही देख सकते हैं, यहाँ पे सोशल कैपिटल पे यहाँ पे फोकस किया गया। तो सोशल कैपिटल क्या है, तो ऑब्वियसली हेल्थ केयर सेक्टर पे आप देख सकते हैं, उस पर किया, अवेयरनेस क्रिएशन पे किया गया फोकस। डिसेंट्रलाइज गवर्नेंस यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये मैं आपको हर बारी बोलता आया हूँ कि अभी जितने भी प्रॉब्लम्स आप देख रहे हैं कोविड रिलेटेड, इसका सबका सॉल्यूशन डिसेंट्रलाइजेशन है, ठीक है। अगर आप डिसेंट्रलाइज कर दोगे, लोकल अथॉरिटी के हाथ में सारा कुछ दे दोगे, तो ऑब्वियसली इसका ईजी सॉल्यूशन निकल जाएगा। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया हुआ है और ये Kerala में बहुत अच्छे है, मतलब इवन साउथ इंडियन स्टेट्स में बहुत अच्छे तरीके से इंप्लीमेंटेड था, ठीक है। तो इस कारण से यहाँ पे इन्होंने इसको भी बहुत अच्छे तरीके से टैकल कर लिया, जो यह वेव एक तरह से वापस से स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो यहाँ तक आ गए। फिर इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छा खासा प्लानिंग को इस्तेमाल किया गया, एग्जीक्यूशन अच्छे तरीके से किया गया और पीपल का बहुत ही एंथुजियास्टिक पार्टिसिपेशन भी रहा। इन सब चीज़ों के कारण ही आप देख सकते हैं कि जो कोरोना वायरस था उसको ईजिली टैकल कर लिया गया। वहाँ पे ब्रेक द चेन नाम का कोरोना वायरस कैंपेन भी चलाया गया, जिससे हम लोग समझ सकते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा सक्सेस मिला, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लिटरेट हैं, तो लिटरेसी का भी यहाँ पे फ़ायदा मिल रहा था। इसके अलावा वहाँ पे कम्युनिटी किचन भी हम लोगों ने देखा जो नीडी के लिए था, तो हम लोग समझ सकते हैं कि कम्युनिटी किचन का भी मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है कि उसका कितना बड़ा रोल हो सकता है। और हम लोग अगर देखें तो वन नेशन वन राशन से बेटर यहाँ पे अप्रोच कम्युनिटी किचन का है, ये भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है पहले, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे साइको सोशल काउंसलिंग भी कराया गया, जिससे स्ट्रेस को एलिविएट एलिविएट किया जा सके। साथ के साथ यहाँ पे जो भी एसेंशियल्स का राशनिंग था वो भी किया गया, प्रोवाइड किया गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पीपल ने वहाँ के बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट को सपोर्ट किया था इस इन सारे सोशियो इकोनॉमिक इंटरवेंशंस के लिए, और वहाँ के लोगों का स्पिरिट बहुत ज़्यादा हाई था, गवर्नमेंट भी पूरे एक तरह से तैयार थी, और इसी जो एक मतलब एंथुजियाज्म के बेसिस पर उन्होंने धीरे धीरे करके इकोनॉमिक एक्टिविटी को रिवाइव करना वहाँ स्टार्ट किया। तो वहाँ का ट्विन एम क्या था? ट्विन एम ये था कि हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी को भी रिवाइव करेंगे, साथ के साथ वहाँ के जो भी लेबर क्लास, फार्मर्स और सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं तो उनका भी बर्डन को धीरे धीरे एज आउट करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली आप इकोनॉमी रिवाइव करोगे, साथ के साथ जितने भी लेबर क्लास फार्मर्स हैं उनका जॉब जो चला गया था लॉकडाउन के पीरियड में, तो उनके बर्डन को भी आप जॉब्स वापस देकर एक तरह से ख़त्म कर रहे हो, ठीक है। तो यही सारी चीज़ों के आप बेसिस पे कह सकते हो कि Kerala का सक्सेस फ्लूक नहीं था, ठीक है, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से प्लानिंग की थी। तो अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है कि was the third wave entirely unexpected. तो क्या ये तीसरा वेव जो स्टार्ट हुआ ये एकदम से अनएक्सपेक्टेड था क्या? तो यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप देखिएगा कि सेंटर क्या कर रहा था, सेंटर ने फिर कोशिश क्या किया था कि जितने भी बाहर लोग स्ट्रैंडेड हैं, अब्रॉड जो लोग स्ट्रैंडेड हैं, तो उनके लिए रिपैट्री रिपैट्रिएशन यहाँ पे चलाया मिशंस, जिससे अब्रॉड से लोगों को एक तरह से उठा के बाहर यहाँ पे इंडिया के अंतर्गत लाया गया, ठीक है। Kerala ने क्या किया, Kerala ने जो भी यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि ओवरसीज़ इंडियंस का जो लार्ज पॉपुलेशन वो रखता है, तो उन्होंने क्या बोला कि जब वहाँ से लोग आएंगे ना तभी हम लोग टेस्ट करके सेग्रीगेट कर लेंगे कि कोई पॉजिटिव है कोई निगेटिव है, या किसी के अंतर्गत हम लोग देख सकते हैं कि केस होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पे उन्होंने पहले सोचा था कि सेग्रीगेशन हम लोग चढ़ाने के पहले ही कर देंगे, पर ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाया, ठीक है। तो यहाँ पे Kerala एयरपोर्ट पे यहाँ पे एक तरह से सारे गाइडलाइंस को इन्होंने रिवाइज किया और मल्टी लेयर स्क्रीनिंग किया जिससे पीपल को आइसोलेट किया जा सके। अब जो भी रिटर्नीज होते थे या तो उनको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन कराया जाता था, नहीं तो उनको फिर जैसा अपना घर पे रहा तो घर वाला क्वारंटीन करा दिया जाता था, होम होम क्वारंटीन। इसके बाद जिनके पास होम क्वारंटीन की फैसिलिटी नहीं होती थी तो होम आइसोलेशन फैसिलिटी ना होने पे उनको पेड क्वारंटीन करा दिया जाता था। तो ये सारी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं कि ये सारे स्टेप्स लिए गए जिससे एक तरह से कंटेन करने की कोशिश की गई। अब आगे देखते हैं यहाँ पे, तो वही है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ने इंसिस्ट किया कि सभी जितने भी हैं कि स्टेट मैंडेटरी रजिस्टर एक तरह से तैयार किया जाए जो लोग बाहर से आ रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि COVID-19 जागृता पोर्टल एक तरह से बनाया गया जिससे गेस्ट मतलब पासेस वगैरह भी मिल सकते थे बाहर बाहर से लोग जो आ रहे हैं उनके लिए। तो ये भी एक अच्छा स्टेप है, एक तरह से कंटेन करने का ही स्टेप है ये। तो अब आगे बात बढ़ी और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे करके जितने भी वहाँ के लोग हैं और एक्सपर्ट्स हैं वह यहाँ पे बोलने लगे कि फिर समय के साथ यहाँ पे टेस्टिंग मटेरियल का शॉर्टेज होने लगा, जैसे स्वाब हो गया, मीडियम्स हो गए या फिर किट हो गया। इन सब चीज़ों का धीरे-धीरे करके यहाँ पे मई से लेके अर्ली जून तक अगर आप देखिएगा तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे शॉर्टेज होने लगा, जिसके कारण जो भी गवर्नमेंट है उनको यहाँ पे मॉड्यूलेट करना पड़ा अपनी स्ट्रैटेजी। इसके अलावा हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी हाई रिस्क सेक्शंस थे जैसे हेल्थ वर्कर्स हो गया, पुलिस हो गया, तो इनके अंदर भी आप देख सकते हैं कि डिटेक्ट किया गया सोशल स्प्रेड, और ये कैसे किया गया तो सेंटिनल सर्वेलेंस के बेसिस पे किया गया। अब यहाँ पे बुके ऑफ टेस्ट वगैरह चलते थे, हम लोग जानते हैं। अब कौन से कौन से, तो R T P C R test जिसको reverse transcription polymerase chain reaction test बोलते हैं, antigen, antibody, Truenat, C B NAAT, जैसे सी बी नैट का क्या फुल फॉर्म हुआ, तो यहाँ पे cartridge based nucleic acid amplification test, तो ये भी याद रखिएगा आप। इसके अलावा इसी के बेस पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे मतलब मॉनिटर, मॉनिटर करने का ट्रेंड्स वगैरह इंट्रोड्यूस हुआ, जिससे हम लोग देख सकते हैं कि डिसीजन लिया जा सके कि अगर इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस है तो उसके लिए भी हमें टेस्ट कराना है या नहीं। तो ये सारी चीज़ों के बेसिस पे आप देख सकते हैं कि Kerala में टेस्टिंग का जो कल्चर था वो बहुत अच्छा था। और वही है कि चूंकि आपने टेस्टिंग का कल्चर एक बहुत लंबे समय से मेंटेन करके रखा है तो ऑब्वियसली मटेरियल्स की कमी तो होनी ही है। तो अब आती है बात कि आखिर गलत क्या हुआ, what went wrong. तो इसी चीज़ के बारे में इन्होंने यहाँ पे बताया है कि जो सक्सेस स्टोरीज एक तरह से चल रहा था, इसके कारण लोगों के अंतर्गत एक फॉल्स सेंस ऑफ सेफ्टी एक तरह से फैलने लगा कि अरे हम लोगों के स्टेट में जो, जो भी केसेज है, नंबर ऑफ केसेज बहुत कम है, हमारी जो सरकार है बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर रही है। तो ये जो रिलैक्सेशन मिला ना, तो पीपल भी थोड़ा ज़्यादा ही लेजी हो गए, ठीक है, उनका लैक्साडेसिकल एक तरह से अप्रोच होने लगा यहाँ पे। और आप जानते ही हैं कि जब पीपल जो है वो लैक्स होने लगते हैं तो वो सारी चीज़ें वायलेट करने लगते हैं। तो जो भी एक तरह से कॉशन था उसको उन्होंने मतलब हवा में उड़ा दिया, जो भी सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स थे उसको फॉलो करना बंद कर दिया, क्वारंटीन नॉर्म्स को भी उन्होंने एक तरह से हवा में उड़ा दिया। तो आप देख सकते हैं कि जब ये जो बेसिक चीज़ें हैं इसको आप अगर एक तरह से मतलब फॉलो करना बंद कर दोगे तो फिर आपका जो मतलब आप एक तरह से डिफेंस है आपके लिए अभी प्रेजेंटली अगर क्या है डिफेंस हमारे पास, यही सारी तरीके हैं ना जिससे हम लोग COVID-19 को एक तरह से रोक सकते हैं। वैक्सीन तो आया नहीं है, ड्रग्स काम नहीं कर रहा है, तो इस कारण से यही चीज़ है और यही चीज़ें आप फ्लाउट कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपका जो नंबर ऑफ केसेज है वहाँ बढ़ेंगे। इसके अलावा वहाँ पे जो सेरेमनीज होते थे और मैरिजेस जैसे हो गए या फिर और भी चीज़ें हो गई, जैसे अब इवन रिलीजियस चीज़ें हो गई, तो उसमें हंड्रेड्स ऑफ अटेंडेंस होने लगे। अब देख सकते हैं कि यहाँ पे बोला गया है सभी को कि COVID-19 जो यहाँ पे प्रोटोकॉल्स है उसको फॉलो किया जाए, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फॉलो ही नहीं किया जा रहा। तो इसी से जो स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगा, ठीक है। और by the end of June अगर आप देखिएगा तो जो सेंटिनल सर्वेलेंस है वो उन्होंने भी इंडिकेट किया कि वाइड क्लस्टर ऑफ इन्फेक्शन एक तरह से मिल रहा है बहुत सारी जगहों पे, ठीक है। नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आपको खाली ध्यान रखना है कि बहुत सारे क्लस्टर्स मिलने लगे। फिर यहाँ पे अगर आप देखिएगा Kerala में एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड ये देखा गया कि जितने भी यहाँ पे इन्फेक्शंस हो रहे थे उनका नोन सोर्स ऑफ ओरिजिन नहीं मिल रहा था। अब नोन सोर्स ऑफ ओरिजिन अगर नहीं मिलता है तो ये मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन को ये इंडिकेट करता है। तो गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे एडमिट किया कि यहाँ पे जो तिरुवनंतपुरम के जो कोस्टल पॉकेट्स हैं वहाँ पे कम्युनिटी ट्रांसमिशन के केसेस हो गए, ठीक है, क्योंकि पता ही नहीं चल पा रहा कि आखिर इसका सोर्स क्या है। इसके बाद यहाँ पे ये भी केसेस होने लगे कि बहुत सारे मिसलीडिंग कैंपेन चलने लगे और बोला गया जाने लगा कि लॉकडाउन जो है वो तुरंत हो सकता है, आने वाले समय में भी लग सकता है। तो यहाँ पे जो लोग भी मतलब लोग थे क्रिटिकल कंटेनमेंट जोन में, उनके बीच में भी अफरा तफरी मचने लगी। तो यहाँ पे फिर गवर्नमेंट को स्टेप इन करना पड़ा और उनको फिर रिलीफ मेजर्स वगैरह को अनाउंस करना पड़ा। फिर यहाँ पे जितने भी एसिम्टोमेटिक लोग थे, तो जो कि एक तरह से हेल्थ ऑफिशियल्स के द्वारा यहाँ पे मतलब ऑब्वियसली उनको ढूंढा गया था, तो नए पेशेंट्स जो मिले, फिर यहाँ पे हेल्थ ऑफिशियल्स को उनको क्या करना पड़ा कि उनको बताया, बोला, बोलना पड़ा उनको कि आप यार आप जो एसिम्टोमेटिक लोग हो आप सिक हो और आपको भी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, और अगर आप बाहर निकलोगे तो फिर ऑब्वियसली आप दूसरे लोगों को भी इन्फेक्ट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया कि आखिर क्या गलत हुआ था वहाँ पे, जिस कारण से थर्ड वेव ऑफ इन्फेक्शन जो है वो वहाँ फैला और लोकल ट्रांसमिशन है सब कुछ, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो अब आते हैं सिचुएशन की अभी क्या सीरियस है सिचुएशन, बहुत ज़्यादा कितना सीरियस है, तो ये भी देखने की बात कही गई। तो अभी आप देखिएगा तो Kerala का जो वल्नरेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है इस पर्टिकुलर पैंडेमिक के कार के लिए। और यह क्यों है, तो यहाँ पे कई सारे रीज़न दिए गए हैं। पहली चीज़, वहाँ का जो पॉपुलेशन है वो एजिंग पॉपुलेशन है और देख सकते हैं वहाँ का पॉपुलेशन एक्टिव भी है बट फिर इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हाई डिग्री ऑफ कोमॉर्बिडिटीज़ भी है लोगों के अंतर्गत। इसके अलावा पॉपुलेशन डेंसिटी भी है एक, एक रीज़न, तो ये भी हो गया। और यहाँ पे नंबर ऑफ केसेस ज़्यादा पता भी चलते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, क्योंकि वहाँ जब अगर आप देखिएगा तो साउथ इंडियन स्टेट में क्या होता है कि हल्की सी खांसी या छींक भी आती है तो उसमें वो लोग डॉक्टर के पास चले जाते हैं और टेस्ट करवा लेते हैं, ठीक है। तो उस केसेस से number of, number of cases भी बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पे एक और जो क-, मतलब पंगा आ गया कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन है। अब कम्युनिटी ट्रांसमिशन ऑब्वियसली फिर उससे भी नंबर ऑफ केसेस बढ़ेंगे और एक सोर्स हम लोग पता नहीं कर पा रहे हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि करंट पॉजिटिविटी रेट जो है वो 4.6% ही है, पर नेशनल एवरेज देख रहे हैं 11.7% है। तो इसका कहने का क्या मतलब हुआ? इसका कहने का मतलब हुआ कि हमें और भी ज़्यादा टेस्टिंग को यहाँ पे इस पर्टिकुलर एरिया में बढ़ाने की ज़रूरत है, ठीक है, रेट ऑफ टेस्टिंग को डबल करने की ज़रूरत है। प्लस यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो नंबर ऑफ केसेस जो है वो डबल हो रहे हैं 10 से 11 दिन में, तो इसका मतलब ही हो गया कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन है और बहुत तेज़ी से फैल रहा है, क्योंकि नेशनली हम लोग देख रहे हैं कि 20 दिन में फैल रहा है, ये भी पॉइंट आ गया।
ठीक है। इसके अलावा अब अगर आप देखिएगा तो जितने भी वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, जितने भी हेल्थ ऑफिशियल्स काम कर रहे हैं, तो वो एकदम से एग्जॉस्ट हो गए हैं। क्योंकि आप देखिए कि जनवरी 30 तारीख को आ गया था यहाँ पे नम-, पहला केस, उस समय से हेल्थ ऑफिशियल सारे लोग काम कर रहे हैं। तो ये समझने वाली चीज़ है कि उनमें भी एक तरह से वो भी तो इंसान है, धीरे धीरे करके उनमें भी एग्जॉशन आएगा। और साथ के साथ हम ये भी जानते हैं कि नंबर ऑफ जो हेल्थ ऑफिशियल्स है वो भी कम है, मतलब मेडिकल और नॉन मेडिकल फ्रंट्स पे देखिएगा तो ह्यूमन रिसोर्सेज काफ़ी कम है। तो ये भी यहाँ पे सोचने की चीज़ हो गई। तो इसी कारण से गवर्नमेंट जो है वो स्टैंडिंग अरेंजमेंट्स कर रहा है, पहले से सब कुछ प्लान करके रख रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Kerala मेडिकल सर्विसेज कॉर्पोरेशन ने भी बोला है कि वह पहले से स्टॉक पाइल कर रहे हैं टेस्टिंग मटेरियल को, जिससे टेस्टिंग मटेरियल की कभी कमी ना आए। और यहाँ पे एक और तैयारी की गई है कि आप देख सकते हैं कि Covid first line treatment centres, जिसको हम लोग सी एफ एल टी सीज बोल सकते हैं, इसको भी सेटअप किया जा रहा है लोकल बॉडीज़ के द्वारा। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि डिसेंट्रलाइज अप्रोच यहाँ पे अगर करेंगे तो ईजिली सब कुछ टैकल हो जाएगा। तो यहाँ पे स्किल्ड सिटीजन्स और वॉलंटियर्स के द्वारा, अ, सी एफ एल टी सीज को सेटअप किया जा रहा है लोकल बॉडीज़ के द्वारा। और इसका काम वही होगा कि यहाँ पे ट्रेंड मेडिकल प्रोफेशनल्स रहेंगे और ऐसे मतलब स्किल्ड सिटीजन्स और वॉलंटियर्स रहेंगे जो कि यहाँ पे कोविड सर्विसेज को प्रोवाइड करने का काम करेंगे। तो ये भी एक अच्छा स्टेप है और इसको भी अगर आप चाहो तो आप ऑब्वियसली अपने आंसर्स में इंक्लूड कर सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं, आखिरी यहाँ पे जो पॉइंट इन्होंने बताया है कि have the tables turned in favour of COVID nineteen. तो यहाँ पे Kerala के केस में कहा जा रहा है कि क्या ऐसा हो गया है कि क्या अब जो मतलब जो सिचुएशन था पहले Kerala के फेवर में था, क्या अब वायरस के फेवर में हो गया है। तो यहाँ पे Kerala गवर्नमेंट यही चीज़ कोशिश कर रही है कि वो अभी भी फाइटिंग चांस है Kerala के पास, ठीक है। लोकल ट्रांसमिशन है ऑब्वियसली, अगर लोगों को यहाँ पे सतर्क कर, कर दिया जाएगा और उसके बाद उनको घर में रहने के लिए कहा जाए, टेस्टिंग को यहाँ पे बढ़ाया जाएगा, तो ऑब्वियसली इसको कंटेन किया जा सकता है। जब चाइना कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते, बट ऑब्वियस है। तो ये भी बात आ गई। तो यहाँ पे पहला जो प्राइमरी मोटिव है अभी है कि वहाँ पे डेथ्स को प्रिवेंट करना है, ठीक है। फिर इसके अलावा जो भी हेल्थ सिस्टम है उनका जो कैपेसिटी है, थ्रेशोल्ड कैपेसिटी, उसको ब्रीच नहीं करने देना है, ठीक है, क्योंकि ब्रीच जैसे ही हो जाएगा तो फिर उसके बाद नंबर ऑफ डेथ्स बढ़ने लगेंगे, केसेस और ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे और फिर Kerala को हो सकता है कि कंप्लीट शटडाउन करना पड़ जाए, तो ये कभी नहीं चाहेगा वो। इसके अलावा अगर आप देखिएगा यहाँ पे जो एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स हैं तो उनका बताया जा रहा है कि नंबर जो है वो 60% के अराउंड है। 60% बहुत बड़ा अमाउंट होता है। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि अगर जो नंबर ऑफ डेली केसेस 2000 के ऊपर चले जाते हैं तो उस केस में यहाँ पे एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स का भी यहाँ पे ये लोग सर्वेलेंस करेंगे और फिर यहाँ पे डेली इन्फेक्शन टैली मतलब अगर 2000 के ऊपर गया तो फिर इनके ऊपर मॉनिटरिंग करेंगे और फिर इनको अलग से कंटेन करने का तरीका सोचा जाएगा, ठीक है। और आगे यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि यहाँ Kerala में जो केस एक और पंगा है कि प-, प्राइवेट सेक्टर में देख सकते हैं कि 60% ऑफ स्टेट का जो मेजर हेल्थ फैसिलिटी है वो प्राइवेट सेक्टर को बिलोंग करता है। तो इसीलिए यहाँ पे उनके साथ भी एक तरह का समन्वय या फिर आप बोल सकते हो कोऑर्डिनेशन बनाए रखने की ज़रूरत है, तभी जाके Kerala जो है वो जीत पाएगा इस पर्टिकुलर पैंडेमिक से।
तो ये बहुत ही बढ़िया आर्टिकल था, मेरे ख्याल से आपको अच्छा लगा होगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। तो आज का जो हमारा दूसरा एफएक्यू है वह है is SARS-CoV-2 a latent virus which can recur, ठीक है, recur. तो यह यह बताया गया है। और सब हेडिंग में आप देख सकते हैं कि is there a possibility of a second COVID nineteen infection और are there flaws in the testing system. तो यहाँ पे ये सब चीज़ें उठाई गई हैं। अब इस पर्टिकुलर जो एफएक्यू है इससे हमें दो तीन चीज़ें सीखने को मिलेंगी। पहली चीज़ latent virus क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने टाइप्स ऑफ वायरस भी बताया है, तो वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टाइप्स ऑफ वायरस तो बहुत तरीके के होते हैं, पर यहाँ पे इन्होंने दो वायरस मतलब कैटेगराइज किया है दो पर्टिकुलर रीजन पे, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे। इसके अलावा यहाँ पे COVID-19 इन्फेक्शन के बारे में बत-, पूछ-, बताया जा रहा है कि क्या सेकेंड वेव एक तरह से पॉसिबल है या second COVID nineteen nineteen infection possible है ये भी, या फिर यहाँ बोला जा रहा है कि क्या हमारे टेस्टिंग सिस्टम में ही कुछ गड़बड़ी है जो कि हम लोग कोविड नाइन्टीन को सही तरीके से इन्फ-, एक तरह से डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी चीज़ का डिस्कशन यहाँ पे इन्होंने किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे पहले जो तो कॉन्टेक्स्ट और बैकग्राउंड देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टोरी सोफार में इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे री इन्फेक्शन के केसेस पाए गए हैं, जिसमें हो क्या रहा है कि कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग में कोई पर्सन जो है वो निगेटिव पाया गया है, फिर बाद में जब टेस्ट किया गया तो वो वापस से पॉजिटिव हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह जो पर्टिकुलर सिनेरियो है यह हुआ था जनवरी में एक तरह से सामने आया था, जो हम लोगों ने न्यूज़ में भी ऑलरेडी कवर किया हुआ है कि यह जो मतलब आ रहा था री इन्फेक्शन का, यह पॉइंट क्यों आ रहा था, जिसका मैं आपको आगे आगे बताऊंगा रीज़न, आप लोगों को ध्यान में भी होगा मेरे ख्याल से। तो इसी रीज़न से आप देख सकते हैं कि अर्ली जनवरी से आप देख सकते हैं कि ये इस तरह की चीज़ें सामने आने लगी थी। और यहीं पे एक तरह से कोविड नाइन्टीन वायरस जो है इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है लेटेंसी का, ठीक है। तो लेटेंसी का कि आखिर ये लेटेंट इन्फेक्शन है क्या। इसके अलावा हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि चाइना और साउथ कोरिया में क्या हुआ था कि साइंटिस्ट काफ़ी ज़्यादा पजल्ड हो गए थे, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल थे जो कि दो बारी निगेटिव टेस्ट होने के बाद भी देख, देखा गया कि कुछ मंथ महीने बाद वो क्या हुआ कि उनके अंतर्गत देखा गया कि वो टेस्ट कर गए पॉजिटिव, और साथ के साथ उनके अंदर माइल्डर, माइल्डर सिम्टम्स ही देखा गया, ठीक है। तो इसी रीज़न से मतलब साइंटिस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा पजल हो गए और लेटेंसी के ऊपर में बातचीत चलने लगी। तो अब आखिर बात आती है कि लेटेंट इन्फेक्शन होता क्या है। तो लेटेंट इन्फेक्शन बेसिकली होता तब है कि जब कोई वायरस जो है वो बॉडी में डॉर्मेंट रहता है और रेप्लिकेट नहीं करता विद इन द होस्ट. मतलब आप, आपको वायरस वो हो गया, आपको वायरस कोविड वायरस लग गया, पर आपके बॉडी में वो रेप्लिकेट नहीं कर रहा है। तो अगर वो आपकी बॉडी में रेप्लिकेट नहीं करेगा तो कोई भी सिम्टम्स शो नहीं करेगा, ठीक है। और तब तक वो एक तरह से पता है कि जैसे टेररिस्ट सेल होते हैं, ठीक है, तो टेररिस्ट सेल होते हैं तो जो एकदम से आते हैं किसी कंट्री में आके बैठ जाते हैं, ठीक है, और करीब दस पंद्रह साल उधर ही रहते हैं और फिर पंद्रह बीस साल बाद बम फोड़ते हैं। तो वही हाल है यहाँ पे, उसी को आप देख सकते हैं, उसी को लेटेंट इन्फेक्शन से आप एक तरह से रिलेट कर सकते हो। तो यहाँ पे वही है कि ये जो है डॉर्मेंट रहते हैं और रेप्लिकेट नहीं करते, पर यहाँ पे इनके पास ये कैपेसिटी होती है कि ये बाद में रीएक्टिवेट हो जाएंगे किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे। जैसे मान लेते हैं कि अगर कोई ऐसा सिनेरियो होता है या कोई ऐसा फेवरेबल चीज़ होता है जो उनको ट्रिगर करता है और बाद में वही है कि वो डिजीज़ को फ्लेयर अप करते हैं और फिर वही है कि उसको टैकल करना मुश्किल हो जाता है। तो this is called latent infection, ठीक है, ये हो गया लेटेंट इन्फेक्शन। अब आगे इन्होंने जो टॉपिक डिस्कस किया है वही है कि what is a latent viral infection.
तो आगे इन्होंने इसी चीज़ को देखा है कि यहाँ पे देख सकते हैं कि a latent viral infection is an infection that is inactive और डॉर्मेंट, और ये इनएक्टिव और डॉर्मेंट जो है वो काफ़ी समय तक रहता है, पर फिर बाद में क्या होता है कि बाद में यही इनएक्टिविटी एक पर्टिकुलर ट्रिगर के कारण वो एक तरह से पुश होती है और पुश होने के बाद फिर वायरस जो है वो एक्टिव फेज में चला जाता है, ठीक है। अब आगे यहाँ पे देखते हैं इसी के से रिलेटेड और भी डिटेल्स दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि एक्टिव इन्फेक्शन में क्या होता है। तो एक तरह से इन्होंने फिर अब डिफरेंसेस बताया है एक्टिव इन्फेक्शन और लेटेंट इन्फेक्शन के बारे में। तो एक्टिव इन्फेक्शन में क्या होता है कि वायरस जो है वो एक्टिवली रेप्लिकेट करते रहता है और जैसे ही वो रेप्लिकेट करेगा तो यहाँ पे पोटेंशियली कॉजिंग जो सिम्टम्स है वो सामने को आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर कोई वायरस जो है वो लेटेंट रहता है, लेटेंट होगा या फिर परसिस्टेंट भी आप बोल सकते हैं बट नॉट क्रॉनिक, तो इसमें आप देख सकते हैं लेटेंट इन्फेक्शन में यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे ये स्टैटिक फेज में चला जाता है, मतलब इसका जो लाइफ है वो स्टैटिक फेज में चला जाता है और प्राइमरी इन्फेक्शन एक तरह से हमारी बॉडी से यहाँ पे इम्यून रिस्पॉन्स नहीं दिखाता और इस कारण से क्लियर आउट नहीं हो पाता है, ठीक है। क्योंकि आप देखिएगा वायरस आया और हमारे बॉडी में कोई सिम्टम्स क्रिएट नहीं कर रहा है तो ऑब्वियसली वो डॉर्मेंट फेज में है, तो हमारी बॉडी भी उसके तरफ इम्यून रिस्पॉन्स नहीं दिखाती, वो अडाप्ट कर लेती है उसी के हिसाब से और ये आराम से बैठा रहता है। अब इसका एग्जाम्पल इन्होंने बहुत सारे बताए हैं जो हमारे लिए थोड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे मतलब लेटेंट वायरस कौन से कौन से हो सकते हैं, तो हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस है जो टाइप वन का, इसके अलावा टाइप टू भी इसमें इंक्लूडेड है, वेरिसेला जोस्टर वायरस, एच आई वी भी इसमें इंक्लूडेड है, एप्स्टीन बार वायरस जिसको आप देख सकते हैं ह्यूमन हर्पी वायरस फोर, और फिर यहाँ पे साइटो, अ, मेगाल, मेगालो वायरस, ठीक है, साइटो मेगालो वायरस। तो इतने सारे वायरस होते हैं जो कि लेटेंट वायरस का जो, अ, मतलब, अ, तरीका है या फिर, अ, फीचर्स है वो शो करते हैं। तो ये बताया गया। अब यहाँ पे इन्होंने आगे एक्सप्लेन किया है लेटेंट वायरस इन्फेक्शन के बारे में और भी ज़्यादा। तो यहाँ बताया गया है कि लेटेंट वायरस इन्फेक्शन जो है वो मतलब वो रीएक्टिवेट हो सकता है लिटिक फॉर्म में। लिटिक फॉर्म क्या होता है? तो अब यहाँ पे लिटिक फॉर्म क्या होता है ये भी पता होना चाहिए। तो लिटिक फॉर्म बेसिकली होता है कि it is the form of the replication of a viral genome, ठीक है। तो रेप्लिकेशन के स्टेज को या आप या रेप्लिकेशन के फॉर्म को ही लिटिक फॉर्म यहाँ पे बताया गया है। तो जो भी लेटेंट वायरल इन्फेक्शन है एक तरह से रीएक्टिवेट हो सकता है लिटिक फॉर्म में। और यहाँ पे जो हम लोग देख रहे हैं ये किसी भी वायरस का जो एबिलिटी है कि वह बैक फोर्थ कर सकता है लेटेंट टू लिटिक इन्फेक्शन, यही एक किसी वायरस के स्प्रेड में और भी ज़्यादा मददगार होता है, ठीक है, उनके सर्वाइवल में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। और हम देख सकते हैं कि यह इन्फेक्टेड इंडिविजुअल से अनइन्फेक्टेड इंडिविजुअल तक ईजिली जा पाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप देख रहे हैं कि कोई पर्सन इन्फेक्टेड है, ठीक है, उनके अंदर वायरस जो है वो डॉर्मेंट है, तो अब इनके पास जो इन्फेक्टेड पर्सन है इनको तो पता नहीं है क्योंकि कोई सिम्टम्स दिख नहीं रहा है, ठीक है, एसिम्टोमेटिक एकदम से ये पर्सन है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि ये इन्फेक्टेड पर्सन किसी अनइन्फेक्टेड इंडिविजुअल के साथ मिलेगा, वायरस का ट्रांसमिशन होगा। अब वहाँ से डॉर्मेंट, यहाँ से डॉर्मेंट वायरस चला गया एक अनइन्फेक्टेड पर्सन के अंतर्गत, और फिर वही है कि एक पर्टिकुलर सिनेरियो के कारण वह जो जो लेटेंट फेज से है वो लिटिक फेज में चला जाएगा, और फिर जो इन्फेक्टेड है उनको भी पता चल जाएगा, जो अनइन्फेक्टेड है उनको भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ बताया गया है यहाँ पे।
आगे यहाँ पे एक डिवीजन बताया गया है, एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि जो वायरल इन्फेक्शन है वो दो तरीके के हो सकते हैं। यहाँ पे ब्रॉड टू कैटेगरीज में बांटा गया है वायरसेस को, ठीक है। ये एक होता है क्रॉनिक और दूसरा होता है अक्यूट। अब यहाँ पे और भी टाइप होते हैं वायरसेस के, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ब्रॉड कैटेगरीज में बांटा गया है कि वो पर्टिकुलर वायरस किस तरह की डिजीज प्रोड्यूस करता है, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पे क्रॉनिक भी हो सकता है और अक्यूट भी हो सकता है। तो अगर कोई वायरस जो है वो क्रॉनिक टाइप का होता है तो उसमें chronic virus will infect its host for extended period of time, तो बहुत मैक्सिमम बहुत लंबे समय तक उसको एक तरह से इन्फेक्ट कर सकता है। साथ के साथ यहाँ पे वो तब तक रहता है जब तक life line of life time of the host एक तरह से रहे। तो ये हो गया आपका क्रॉनिक वायरस का। इसके अलावा अब आगे देखिएगा तो अक्यूट इन्फेक्टिव वायरस कैसा होता है, तो अक्यूट इन्फेक्टिंग वायरस का एग्जांपल आप देख सकते हैं, इन्फ्लुएंजा होता है और रोटा वायरस होता है। तो इसमें क्या होता है कि कुछ दिन या फिर कुछ वीक्स रहेगा आपकी बॉडी में और फिर बॉडी ही उसको क्लियर आउट कर देती है। तो ये हो गया इन्फ्लुएंजा और रोटा वायरस। और अगर आप क्रॉनिक में देखिएगा तो एच आई वी एक अच्छा खासा एग्जाम्पल हो सकता है। तो आगे जो एक्सपर्ट्स हैं वो यह बोलते हैं कि जो कोरोना यहाँ पे क्रॉनिक वायरस देख रहे हैं, क्रॉनिक वायरस के पास एक कैपेबिलिटी होती है कि वो लेटेंसी में जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेटेंसी में जाएगा तो यह तब तक प्रेजेंट रहता है सेल में जब तक यह एक तरह से मतलब एक्टिवली प्रोड्यूस नहीं कर रहा हो मोर इन्फेक्शियस पार्टिकल्स को, तब तक ये प्रेजेंट रहता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर आप हर्पिस वायरस को देख सकते हैं कि हर्पिस वायरस जो है वो सेल को इन्फेक्ट करता है, पर इसका जो जीनोम है वो सेल के अंतर्गत तब तक रहता है जब तक सेल अलाइव है, तो इतने समय तक ये प्रेजेंट रह जाता है, ठीक है। तो ये अब देख लिया आपने एक क्रॉनिक वायरस का एग्जाम्पल यहाँ पे एक तरह से देख सकते हैं। अब यहाँ आगे इन्होंने फिर लिटिक स्टेट या लिटिक फॉर्म के बारे में डिस्कशन किया है कि यह जो रीएक्टिवेशन होता है लिटिक स्टेट में, यहाँ पे देख सकते हैं कि एक तरह से न्यू वायरस पार्टिकल्स ऑकर होने पे या इनका प्रोडक्शन बढ़ जाता है, ठीक है। तो एक तरह से यह बता क्या रहा है कि लिटिक स्टेट में आने पे न्यू वायरस पार्टिकल्स का फॉर्मेशन बढ़ता है। और यहाँ पे आप इसी को समझ सकते हैं कि यह एक तरह से वायरस का एक इंटेंशनल स्ट्रैटेजी होता है जिससे वो सर्वाइव करे। अब आप समझ जाइए, क्योंकि अगर पहले दिन से ही अगर वो जो है सिम्टम्स दिखाना शुरू करेगा तो कोई भी इंसान उसके अगेंस्ट एक्शन लेगा और वो ठीक हो जाएगा। पर यहाँ देख सकते हैं कि कभी-कभी वायरस डॉर्मेंट रह जाता है, डॉर्मेंट रहता है ताकि उनका जो सर्वाइवल है वो लंबे पीरियड तक हो। और वायरस का भी सेम होता है कि वायरस का मेन मोटिव होता है कि रेप्लिकेट करे वो, और कोई मोटिव नहीं होता। तो ये बात आ गई। आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो चिकन पॉक्स होता है, ठीक है। चिकन पॉक्स जो कि कॉज किया जाता है ह्यूमन हर्पीज वायरस थ्री से। और यहाँ पे होता क्या है कि आफ्टर इन्फेक्शन, मतलब इन्फेक्शन के बाद यहाँ पे क्या होता है कि बॉडी रिस्पॉन्ड करती है और बॉडी जैसे ही रिस्पॉन्ड करती है तो वायरस जो है वो लेटेंसी में चला जाता है। अब वायरस लेटेंसी में जाता है तो उसके बाद क्या होता है, वो बॉडी में बहुत समय तक प्रेजेंट रहता है और फिर कई डिकेड्स बाद वो वापस से रीएक्टिवेट होता है और फिर किसी भी जो भी इंडिविजुअल के अंतर्गत रहता है उनको वापस से परेशान करता है और डिजीज कॉज करता है, ठीक है। तो ये आपको बेसिक समझ में आ गया लेटेंसी के बारे में। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल इन्होंने बताया है एचआईवी के बारे में। तो एचआईवी का भी अगर आप देखिएगा तो ये भी लेटेंसी में जा सकता है आफ्टर इन्फेक्शन। और बहुत बारी ऐसा होता है कि कई सारे लोगों को दस पंद्रह साल बाद पता चलता है कि वो एचआईवी से इन्फेक्टेड है। तो वही यहाँ पे बात आ गई कि जो उस टाइम उस पीरियड में जो वायरस रहता है वो लेटेंसी में चला जाता है, ठीक है, इस रीज़न से ही।
इसके बाद यहाँ पे कुछ एक एक्स्ट्रा टर्म्स बताए गए हैं जो हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि वो एक तरह से इंटीग्रेट कर लेता है होस्ट क्रोमैटिन के अंतर्गत। और क्रोमैटिन का इन्होंने मतलब बताया कि यह एक सब्सटेंस होता है विद इन द क्रोमोसोम. और यहाँ पे रीएक्टिवेट अपॉन होने पे क्या होता है कि को इन्फेक्टिंग पैथोजन्स को एक तरह से इंड्यूस करता है और फिर यही जो है एच आई वी एक तरह से uncontrolled H I V replication cause करता है, जिससे क्लिनिकल एड्स हो जाता है। ठीक है, तो ये एक समझ गए हम लोग तरीका कि यहाँ पे देख रहे हैं कि एच आई वी पहले लेटेंसी में गया, लेटेंसी से फिर वो रीएक्टिवेट हुआ, रीएक्टिवेट से को इन्फेक्टिंग पैथोजेंस आए, उसके बाद अनकंट्रोल्ड एच आई वी रेप्लिकेशन हुआ, फिर वो क्लिनिकल एड्स में कन्वर्ट हो गया। तो इसी तरीके से काम यह करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने जितना भी डिस्कशन किया वो तो डिस्कशन किया कि वायरस के बारे में और वायरस की लेटेंसी के बारे में। अब आते हैं मेन मुद्दे पर। मेन मुद्दा है हमारा कि क्या जो SARS-CoV-2 है यह लेटेंसी में जा सकता है, क्या यह एक तरह से सेकेंड इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। तो इसी के बारे में आगे इन्होंने डिस्कशन किया है। तो सबसे पहले चीज़ जो इन्होंने बताया है कि साउथ कोरियंस ऑफिशियल्स ने एक तरह से रिकॉर्ड किया और रिकॉर्ड करने के बाद रिपोर्ट किया कि नियरली 100 ऐसे लोग थे जिनके अंतर्गत कोरोना वायरस जो टेस्ट है वो पॉजिटिव पाया गया। अगेन मतलब कोविड नाइन्टीन अगेन वापस से उनको पॉजिटिव पाया गया। पहले उनको हो सकता है कि चेक किया गया हो और निगेटिव पाया गया हो, फिर बाद में उनको वापस से चेक किया गया तो वहाँ पे पॉजिटिव उनको पाया गया। तो इससे क्या इन्होंने एक तरह से निकाला निष्कर्ष, तो निष्कर्ष निकाला कि हो सकता है कि इन पेशेंट्स के अंतर्गत जो कोरोना वायरस है वो वापस से रीएक्टिवेट हो गया हो, ठीक है, या फिर यहाँ पे चांसेस वही बताए जा रहे थे कि रीएक्टिवेशन के ज़्यादा चांसेस हैं rather than they becoming reinfected, मतलब वापस से इन्फेक्ट नहीं हुए पर वहाँ उनके बॉडी के अंतर्गत वायरस जो है वो रीएक्टिवेट होने के ज़्यादा चांसेस देखे गए। इस मतलब ऐसा इन्होंने अज्यूम किया। इसके अलावा अब इंडिया में भी आ जाता है, ये तो साउथ कोरिया का एग्जांपल हो गया। अब चेन्नई में अगर आप देखिएगा तो चेन्नई की बात बताई जा रही है कि पिछले वीक में बताया गया कि सिविक बॉडी ने एक चीज़ रिकॉर्ड किया कि कई सारे ऐसे केसेस थे पेशेंट्स के जो रिकवर हो गए थे कोविड नाइन्टीन से, और उसके बाद अगर आप देखिएगा तो फिर बाद में जब एक तरह से टेस्ट किया गया after a span of time तो ये पॉजिटिव पाए गए। तो ये भी बात आ गई। अब यहाँ पे भी चांसेस क्या हो सकते हैं कि या तो री इन्फेक्टिव होंगे, नहीं तो उनके अंदर वायरस जो है वो रीएक्टिवेट हो गया होगा। तो यही बात यहाँ पे एक तरह से डिस्कशन का मुद्दा है। और चूंकि रीएक्टिवेशन की बात अगर चल रही है तो वही है कि लेटेंसी वाला यहाँ पे जो बात है वो आ जाता है सामने, ठीक है। अब यहाँ पे वेलोर बेस्ड एक वायरोलॉजिस्ट है, उनके द्वारा क्या ऑब्जर्व किया गया है उसको देख लेते हैं। तो इनका यहाँ पे कहना है कि यहाँ पे अभी तक के ऑब्जर्वेशन में कंक्लूसिवली नहीं कहा जा सकता कि सेकेंड इन्फेक्शन एक तरह से फैल रहा है। अब यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे रीज़न है, सफिशिएंट रीज़न है कि हम लोग सस्पेक्ट कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। अब इसी चीज़ के बारे में बताया गया। अब जैसे सबसे पहली चीज़ आप देखो कि R T P C R test, that is reverse transcription polymerase chain reaction test जो है, ये एक तरह से अभी के सिनेरियो में गोल्ड स्टैंडर्ड का माना जाता है, ठीक है। ये 100% एक्यूरेट तो नहीं है, पर यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि इसका जो रिजल्ट आता है वो मोर देन मतलब मोर देन सफिशिएंट है कि हम लोग मान सकते हैं कि इसका जो मतलब टेस्ट है वो मतलब निगेटिव है तो निगेटिव है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव है।
पर चूंकि ये 100% एक्यूरेट नहीं है तो यहाँ पे फॉल्स पॉजिटिव और फॉल्स निगेटिव रिजल्ट्स आने के भी एक्सपेक्टेशंस रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये भी बात बोली जा रही है कि पेशेंट्स हो सकते हैं ऐसे कि जो एक तरह से पहले टेस्ट कराया गया तो नेगेटिव पाए गए, फिर वापस से कराया गया तो पॉजिटिव पाए गए, फिर वापस से कराया गया तो नेगेटिव पाए गए। यही सब्सिक्वेंट टेस्ट में एक तरह से देखा गया अगर ये विद इन डेज किया जाता है। तो यही है कि यहाँ पे जो टेस्ट, टेस्टिंग का यहाँ पे इसीलिए सवाल खड़ा हो जाता है कि क्या जो हमारा टेस्टिंग अभी हम लोग जो कर रहे हैं क्या वो फुल प्रूफ है, क्या वो सही है। तो इसी के कारण एक limit of detection of virus का कॉन्सेप्ट आ जाता है। तो आखिर ये जो limit of detection of virus का कॉन्सेप्ट क्या है, तो यहाँ पे एक थ्रेशोल्ड है जो वायरस का डिटेक्शन एक तरह से डिटेक्ट कर सकता है। अब आरटीपीसीआर में भी एक थ्रेशोल्ड बताया गया है कि उसके बेसिस पे वो चेक करके बताएगा कि इस पर्सन के बारे में कि हाँ इस पर्सन के अंतर्गत कोई वायरस है या नहीं है। अब ये कैसे होता है, तो एक थ्रेशोल्ड सेट कर दिया जाता है। मान लीजिए कि इस पर्टिकुलर नंबर के ऊपर अगर होगा तो उसको माना जाएगा कि वो पॉजिटिव है और इस पर्टिकुलर नंबर के नीचे है तो वो निगेटिव है, ठीक है। इसके बेसिस पर एक थ्रेशोल्ड यहाँ पे बताया गया। अब यहाँ पे यही चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि अगर कोई पर्सन निगेटिव पाया जाता है कि negative SARS-CoV-2 है तो टेस्ट में, तो इसका मतलब ये नहीं कि जीरो इन्फेक्शन है, ये बिल्कुल नहीं है। पर यहाँ पे जो, जो नंबर हम लोग देख रहे हैं वायरस का वो एक तरह से नॉन डिटेक्टेबल इन्फेक्शन है, तो इस कारण से वो पॉजिटिव नहीं है, इस कारण से वो निगेटिव पाया जा रहा है। तो यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है समझने का कि अगर आपने नेगेटिव टेस्ट किया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके अंदर बिल्कुल वायरस नहीं है, इसका कहने का ये मतलब है कि आपके अंदर डिटेक्टेबल वायरस उतने नहीं हैं कि आपको पॉजिटिव कंसिडर कर लिया जाए। अब इसका ही इन्होंने एग्जांपल पोलियो वायरस से रिलेट करके बताया है कि पोलियो वायरस के भी केस में क्या होता है कि वो इनिशियली अगर आप देखिएगा तो इनिशियली पता नहीं चलता है उसके बारे में, पर वही है कि बाद में अगर आप वापस से टेस्ट किया जाता है और पहले अगर उनको निगेटिव बोल दिया जाता है और बाद में वापस से उनको उनका जो, अ, स्टूल टेस्ट अगर होता है उसमें पॉजिटिव पाया जाता है, तो उस केस में क्या होता है कि उनको एक तरह से हम लोग ये नहीं मान सकते कि सेकेंड इन्फेक्शन फैला है, रादर यहाँ पे है कि पुराना ही इन्फेक्शन जो है वो कंटिन्यू कर रहा है। तो एक तरह से आप समझ सकते हैं रीएक्टिवेशन की ही बात यहाँ पे कही जा रही है। और अब आगे इनका यही कहना है कि अगर ऐसा होता कि सेकेंड इन्फेक्शन अगर फैल रहा होता और काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट कॉमन, सफिशिएंटली या कॉमन होता तो अभी तक सभी को पता चल जाता, क्योंकि एक सेट ऑफ पीपल जो है वो स्पेसिफिक प्रॉब्लम, मतलब इम्यूनिटी, इम्यूनिटी से रिलेटेड एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते और इसका और भी ज़्यादा अगर इन्वेस्टिगेशन किया जाता तो पता चल जाता हमें। और अब आगे यहाँ पे वो वाला बात आ जाता है जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले पढ़ाया हुआ है। मैंने आपको बताया था पहले ही जब साउथ कोरिया का यहाँ पे वापस से टेस्टिंग किया गया था और कुछ लोगों को पाया गया था, जैसे यहाँ पे बताया गया कि two six three, three six three Koreans थे, उनको पॉजिटिव पाया गया वापस से जब वो रिकवर हो गए। तो यहाँ पे जो पॉजिटिविटी है वो बेसिकली पाया इसलिए गया क्योंकि वायरस के फ्रैगमेंट्स एक तरह से रह गए थे उनकी बॉडी में। अब वायरस के फ्रैगमेंट्स रह गए, R T P C R test कराया, अब वही वायरस के फ्रैगमेंट्स को जो R T P C R test है जो उन्होंने डिक्लेयर एक तरह से चेक कर लिया और वो फ्रैगमेंट्स हैं, ठीक है, वायरस तो डेड है, उनके अंदर खत्म हो चुका है, पर ये फ्रैगमेंट्स प्रेजेंट रहने के कारण R T P C R test positive आ गया और उनके अंदर इसीलिए माइल्ड सिम्टम्स ही देखे जा रहे थे, ठीक है, बहुत ही माइल्ड सिम्टम्स देखे जा रहे थे। तो आप समझ सकते हैं कि इन्हीं जो फ्रैगमेंट्स है इसके बेसिस पे यहाँ पे एक तरह से फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट ही आ रहा था, ठीक है। तो इसी कारण से आप एकदम से हंड्रेड परसेंट श्योर होकर नहीं कह सकते हो कि जो सेकेंड वेव ऑफ इन्फेक्शन है वो फैल रहा है या फिर यहाँ पे वायरस भी जो है वो रीएक्टिवेट हो गया है, ये भी एक बात आ गई, यहाँ पे भी एक क्वेश्चन मार्क उठ जाता है, ठीक है।
तो अब यहाँ पे फाइनली आते हैं कि does testing criteria make a difference. तो यहाँ पे जो टेस्टिंग की क्राइटेरिया है क्या इससे कुछ फ़ायदा होता है या कुछ डिफरेंस फैलता है? तो इसी के बारे में बताया गया है कि अगर आप देखिएगा तो अभी प्रेजेंट सिनेरियो में जो ग्लोबली क्लिनिकल साइंस है वह एक तरह से सफिशियंट है कि हम लोग एक तरह से COVID-19 का जो ट्रीटमेंट है उसको कमेंस कर सकते हैं और R T P C R test होने के पहले ही कमेंस कर सकते हैं। मतलब हमारे पास सिम्टम्स इतने सारे पता चल गए हैं कि हम उसी के बेसिस पे कह सकते हैं कि कोई पर्सन जो है वो रिकवर हो गया है या नहीं हो गया है। और अगर यहाँ पे मतलब सिम्टम्स जो है वो सीज करते हैं तो यहाँ पे एक तरह से हमारे पास सिग्नल मिल जाता है कि पर्सन जो है वो रिकवर हो चुका है, ठीक है। एक ये बेसिक चीज़ पता चल गई, R T P C R test नहीं भी होता तो भी। अब यहाँ पे वही बात बोली गई है कि अगर कोई पर्सन सही में अगर क्रिटिकल इल था तो उस केस में यहाँ पे मतलब हम लोग कह सकते हैं कि निगेटिव टेस्ट अगर ट्वाइस आ गया तब हम लोग एक तरह से बोलेंगे उनको कि COVID-19 उनका चला गया है, COVID-19 खत्म हो चुका है। पर अगर वही है कि उन, उसके, उनके केस में अगर सिम्टम्स गया है नहीं, मतलब थोड़े समय के लिए गया है तो तब नहीं कह सकते। तो ये भी पॉइंट आ गया। अब आगे यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो जितने भी बाकी नेशंस हैं उनका अगर आप देखिएगा एक्सपीरियंस तो उसके बेसिस पे भी हम कह सकते हैं कि क्लिनिकल डायग्नोसिस एनफ है कि हम लोग एक तरह से आइडिया लगा सके कि कोई भी पर्सन पॉजिटिव है या नहीं है। और यहाँ पे वही है कि टेस्टिंग तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है, टेस्टिंग के बेसिस पे ही यहाँ पे हमें मैक्सिमम पता चलता है। अब हम लोग प्रेजेंट सिनेरियो में यहाँ पे वे फॉरवर्ड में ही इन्होंने बताया है कि 100% प्रोटेक्शन तो अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि वैक्सीन आया नहीं है और कोई ड्रग्स काम नहीं कर रहे। पर हाँ, यहाँ पे हम लोग ऑब्वियसली जो एक तरह से हाइजीन के नॉर्म्स हैं जैसे मास्क पहनना और फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करना, इनको एक तरह से एज अ ओनली डिटरेंस एक तरह से हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर्टिकुलर ट्रांसमिशन के लिए। तो ठीक है, तो ये वाला एफएक्यू भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। देख लिया हम लोगों ने latent virus का कॉन्सेप्ट और फिर इसको COVID-19 में भी एक तरह से रिलेट करके हम लोगों ने पढ़ लिया और बाकी जो एक पुराना वाला जो एडिटोरियल मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ था उसके पॉइंट्स भी हम लोगों ने एक तरह से रिवाइज कर लिए। ठीक है, तो ये हो गए हमारे दो एफएक्यूज। अब हम लोग लास्ट एफएक्यू पे चलते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट एफएक्यू है और तीसरा एफएक्यू है और हमारा आखिरी एफएक्यू होगा वो है कि सेरोलो, Sero-survey in Delhi. तो सेरोलॉजिकल सर्वे एक तरह से कराया गया है Delhi के अंतर्गत और ये अगर आप देखिएगा तो इंडिया में भी कराया गया था आईसीएमआर के द्वारा। तो उसका डेटा हम लोगों ने देखा था कि 0.73% ऑफ पॉपुलेशन को बताया गया था कि उतने ज़्यादा लोग इन्फेक्टेड हुए हैं। इसका डेटा में हम लोग आगे भी कंसिडर करेंगे जब एंड में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वो वाला डेटा आया था और उसके कारण बोला गया था कि जो हमारा नंबर एक तरह से अभी हम प्रेजेंटली देख रहे हैं यह नंबर गलत है और इससे ज़्यादा नंबर मतलब 7 या 8 लाख के आसपास एक तरह से बताया जा रहा था उस टाइम पे कि इतने सारे केसेस होने के चांसेस हैं। तो वही है कि अभी जो यहाँ पे Sero-survey कराया गया है Delhi में, तो यहाँ पे इसी चीज़ से रिलेटेड Question उठाया गया है कि यह जो पर्टिकुलर Sero-survey है इसके इम्प्लीके-, इसके जो फाइंडिंग्स हैं इसका इम्प्लीकेशंस क्या होगा और क्या यह जो Sero-survey है यह रिलायबल है या नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि national centre for disease control, जिसको हम लोग पहले कहते थे national institute for communicable diseases, जो कि एक हेल्थ मिनिस्ट्री की बॉडी है, इनको टास्क किया गया कि एपिडेमिक्स को मॉनिटर करें और इन्होंने ही यहाँ पे एक्सटेंट ऑफ इन्फेक्शन को मॉनिटर करने के लिए कम्युनिटी के अंतर्गत यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेरोलॉजिकल सर्वे कराया Delhi में जून 27 से लेकर दस जून, 10 जुलाई तक। ठीक है, अब यहाँ पे जो सेरोलॉजिकल सर्वे है इसका फाइंडिंग्स आया और प्रिलिमिनरी फाइंडिंग जो एक तरह से ढूंढा गया है उसके बेसिस पे कहा जा रहा है कि twenty three point 48% ऑफ Delhi's population एक तरह से इस पर्टिकुलर वायरस की तरफ एक्सपोज हुई है। और साथ के साथ बताया जा रहा है कि लार्ज नंबर ऑफ जो कि यहाँ पे इन्फेक्टेड हैं वो एसिम्टोमेटिक हैं। तो ये बहुत ही सोचने वाला एक तरह का Question उठ गया यहाँ पे कि यहाँ पे अगर आप 25% आप एक तरह से 1/4 कह सकते हो कि किसी भी प्लेस, किसी भी पर्टिकुलर स्टेट का आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ जो पॉपुलेशन है वो 1/4 पॉपुलेशन इन्फेक्टेड हो रही है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा यहाँ पे एक Question मार्क उठ जाता है कि उस पर्टिकुलर स्टेट ने जो भी यहाँ पे मतलब प्रिकॉशंस लेने थे उन्होंने लिया है या नहीं लिया है। साथ के साथ यहाँ पे सबसे बड़ा जो केस एक बन-, बनता है कि एसिम्टोमेटिक केस है, तो यहाँ पे तो उनको पता भी नहीं चलेगा कि उनको वायरस है या लगा है या नहीं लगा है। तो इसी रीज़न से आप समझ सकते हैं कि यह जो पर्टिकुलर आप एफएक्यू है इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो Delhi का सेरो प्रेवेलेंस सर्वे है यह कराया कैसे जाता है, कैसे किया जाता है, तो इसका सबसे पहला Question आ जाएगा। तो अभी तक हम लोगों ने जितनी पढ़ाई की उसमें हम देख सकते हैं कि एक होता है real time R T P C R test, जिसको हम लोग reverse transcription polymerase chain reaction कहते हैं। इसमें हम लोग जानते हैं कि आर एन ए वगैरह को निकाल कर और फिर यहाँ पे कंपेयर किया जाता है, ठीक है, एक ये टेस्ट हो गया। दूसरा होता है एंटीजन टेस्ट। इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें एक तरह से हम लोग देखते हैं, स्कैन करते हैं कि एंटीजन बना है या नहीं हमारे बॉडी के अंतर्गत, और इसके यहाँ पे प्रेवलेंस होने पर या प्रेजेंस होने पर हम लोग कहते हैं कि कोरोना वायरस बॉडी के अंतर्गत है, ठीक है। अब यहाँ पे सेरो प्रेवलेंस सर्वे में क्या होता है, तो sero prevalence survey basically design किया जा, डिजाइन जो है उसका इस तरह का डिजाइन होता है कि वो प्रेजेंस ऑफ एंटीबॉडीज को एक तरह से चेक करता है, और एंटीबॉडीज जो कि प्रोड्यूस्ड होता है in response to corona virus in the blood. तो यहाँ पे एक तरह से हम लोग जानते हैं कि एंटीबॉडीज क्या होता है, हमारे एक तरह से फाइट करने का काम करता है वायरस को। तो यही एंटीबॉडीज के बारे में इसी के प्रेजेंस को चेक करके यहाँ पे देखा जाता है कि कोरोना वायरस हमारे बॉडी के अंतर्गत है या नहीं है। अब यहाँ पे आते हैं लिमिटेशंस वगैरह, थोड़ी सी यहाँ पे डिस्कस इन्होंने किया है कि अगर ऑन एन एवरेज देखिएगा तो एंटीबॉडीज़ जो है वो किसी के भी बॉडी के अंतर्गत आने में वो मतलब 4 से 5 दिन ले लेता है, तो इसका डिटेक्शन जो है वो 5 डेज़ के अंतर्गत होता है जब तक इन्फेक्शन हो जाए। मतलब आज अगर आपको इन्फेक्शन हुआ तो आज के 5 दिन बाद आपके बॉडी में एंटीबॉडीज़ का एक तरह से बनना शुरू हो जाएगा। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि कोरोना वायरस का यहाँ पे बताया जा रहा है कि इन जनरल यह जो कोरोना वायरस है 21 दिन के अंतर्गत डिमिनिश हो जाता है। तो आपको याद ही होगा कि लॉकडाउन भी 21 दिन के लिए लगा था, जो सबसे पहला वाला लगा था, तो यही रीज़न के कारण लगा था, क्योंकि उस टाइम पे ही एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि 14 से 21 दिन के अंतर्गत सारे कोरोना वायरस जो हैं वो खत्म हो जाएंगे, पर ऐसा हुआ नहीं। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं कि एंटीबॉडीज़ के बारे में और भी बताया जा रहा है कि antibodies for a host of other viral infection अगर आप देखिएगा तो नॉर्मली यह मंथ्स तक एक तरह से रहता है, लिंगर करता है, मतलब बहुत समय तक हमारी बॉडी में बना रहता है। और इसके अलावा इससे होता क्या है कि जो भी यहाँ पे फ्रेश इन्फेक्शन अगर सेम वायरस से होता है तो उससे प्रोटेक्शन एक तरह से यह प्रोवाइड करता है। पर चूंकि SARS-CoV एक तरह से नोवल वायरस है, बहुत ही नया वायरस है, तो अभी हम लोग कह नहीं सकते कि एंटीबॉडीज़ जो हमारी बॉडी के अंतर्गत बन रहा है ये कितने समय तक हमें प्रोटेक्ट करेगा, तो ये भी एक यहाँ पे Question मार्क आ गया। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो जितने भी हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं उनका क्या कहना है।
तो हेल्थ एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि चूंकि यहाँ पे जो यहाँ पे एक्चुअल वायरस जो है ये बहुत ही जल्दी खत्म हो जाता है, आप देख सकते हैं कि 21 दिन के या उसके अंदर उसके पहले ही ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे कह-, यहाँ पे कहा जा सकता है कि many of those infected show mild symptoms, इसी कारण से बहुत ही कम सिम्टम्स दिखाते हैं क्योंकि बहुत जल्दी यह खत्म हो जाता है। तो इसी के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि एंटीजन और पीसीआर टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा कम्बरसम होता है और इसका डिप्लॉयमेंट भी उतना ज़्यादा ईजी नहीं होता है किसी भी पर्टिकुलर एरिया में। और साथ के साथ यहाँ पे देखते हैं, देख सकते हैं कि they are not always the best way कि हम लोग किसी भी वायरस के स्प्रेड को एक तरह से एस्टिमेट कर पाएँ, क्योंकि टाइम टेकिंग होता है, कम्बरसम होता है, बहुत डिफिकल्ट होता है, इसलिए। तो इसी चीज़ के लिए ही यहाँ पे ICMR, that is Indian Council of Medical Research ने क्या किया यहाँ पे, तो मल्टी इंस्टीट्यूशनल स्टडी किया मई में, और एक तरह से इन्होंने क्या किया तो यहाँ पे नेशनल सीरो प्रेवलेंस एक तरह से त-, कराया, जो कि हम देख, देख सकते हैं कि किसके थ्रू, तो Kavach ELISA antibody detection kit बनाया था उन्होंने। अब ये कवच एलिसा एंटीबॉडी किट हम लोगों ने पहले पढ़ रखा है न्यूज़ एनालिसिस में, ठीक है। अब यहाँ पे इसी को डेवलप किया गया और टेस्ट किया गया इंडिया में, ये एकदम से इंडिजिनस है और यही हम लोगों ने जो बनाया, फिर गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इसको हम लोग एक तरह से इस्तेमाल करेंगे to do study across India, India में भी किया गया था और फिर इसी को इस्तेमाल करके यहाँ पे सिमिलर स्टडी जो है वो Delhi में भी किया गया। तो आपने देख लिया यहाँ पे कि सीरो प्रेवलेंस सर्वे जो है वो किस तरह से किया गया, तो Kavach ELISA antibody detection kit के थ्रू किया गया और इसमें एंटीबॉडीज को डिटेक्ट करते हैं एक तरह से, जो कि कोरोना वायरस के अगेंस्ट बनता है, और इसका बनने में एवरेजली देखा जाए तो यह 4 से 5 दिन लगता है। अब हम लोग आते हैं कि आखिर इस सर्वे में मिला क्या, ठीक है। अब सर्वे में कुछ चूंकि हुआ है तो प्रिलिमिनरी रिजल्ट मैंने आपको ऊपर में ही बता दिया था कि अराउंड 23.48% Delhi का देख सकते हैं पॉपुलेशन बताया गया कि वो एक्सपोज हुआ है इस पर्टिकुलर वायरस में, और इसमें देख सकते हैं कि 11 डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे 22,000 सैंपल को कलेक्ट करके फिर यहाँ पे टेस्ट किया गया, ठीक है, ऑन एन एवरेज की यहाँ पे बात कही जा रही है। तो ये भी बात आ गई। फिर आगे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे जो एक तरह से ये जो those who commission such survey, survey reports, उनके फाइंडिंग्स देख सकते हैं कि पीयर रिव्यू होता है जर्नल में और डिटेल फिर उसका रिलेटेड जो है वो सामने आता है बाकी, बाकी लोगों के। और यहाँ पे वही है कि जो भी रिजल्ट है वो एक तरह से इसमें, अ, एरर ऑफ मार्जिन को एक तरह से एक्सट्रापोलेट पहले से कर लिया जाता है, तो ये भी पॉइंट आ गया। अब आगे यहाँ पे देखते हैं इसके बारे में और थोड़ा डिटेल दिया है जो यहाँ पे हमें सर्वे में डेटा मिला है। तो ऊपर हम लोगों ने देखा कि 11 डिस्ट्रिक्ट्स में इसका जो डेटा है उसको कलेक्ट किया गया, पर यहाँ पे बोला जा रहा है कि a lot of the samples जो कलेक्ट किए गए वो Delhi के डेंस पॉकेट से ही कलेक्ट किए गए, और एक तरह से इसी के बेसिस पे हम लोग समझ नहीं सकते कि वेरिएशन कैसा है इस पर्टिकुलर इन्फेक्शन का लेस पॉपुलेटेड एरियाज में। तो ये भी एक पॉइंट आ गया, और एक तरह से सर्वे को एक तरह से अब डिनाई करने का एक रीजन भी मिल गया, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है कि Delhi गवर्नमेंट का अगर आप देखिएगा तो वो बार बार ये बोलता आया है कि जो सर्वेज है उसको पीरियोडिक इंटरवल्स पे जो क-, कराना चाहिए जिससे, अ, जो वायरस का स्प्रेड है उसको एक तरह से डिटेक्ट किया जा सके। और वही है कि इस सर्वे में हम लोग देख सकते हैं कि नियरली 8 मतलब 11 में से 8 जैसे यहाँ पे 8 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं Delhi के जहाँ पे सीरो प्रेवलेंस जो है वो एक्सीड करता है 20%। तो आप देख सकते हैं सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। इसके अलावा यहाँ पे ये भी इंडिकेटिव एक तरह से बता रहा है कि यहाँ पे जो इफेक्ट ऑफ लॉकडाउन और कंटेनमेंट जोन मैनेजमेंट है ये उतना अच्छे तरीके से कारगर नहीं हो पाया, ठीक है, ये भी बात आ गई। अब आगे अगर आप देखिएगा तो गवर्नमेंट ने ये भी कॉशन किया है कि यहाँ पे जो 77% ऑफ पॉपुलेशन है वो वल्नरेबल है इस पर्टिकुलर इन्फेक्शन के, और यहाँ पे इसीलिए जो मेजर्स हैं जैसे मास्क, हाइजीन, सोशल डिस्टेंसिंग, इसको स्ट्रिक्टली एडहेयर करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर मतलब 77% इन्फेक्शन होने के चांसेस, देखिए यहाँ पे 23% लोग तो एक तरह से इन्फेक्टिव हैं, अब यहाँ पे 77% का बताया जा रहा है कि ये एक तरह से वल्नरेबल हो गए, तो अब इसीलिए इनको ये सारी चीज़ें फॉलो करने की ज़रूरत है जिससे ऑब्वियसली इनके अंतर्गत भी यह जो वायरस है ना फैले। तो ये भी पॉइंट आ गया। अब यहाँ पे इसको कंपेयर कर, कर लिया गया है, जो यहाँ पे हमारे पास डेटा आया है सेरोलॉजिकल सर्वे का, इसको आरटीपीसीआर टेस्ट से एक तरह से कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेरोलॉजी सर्वे को कंपेयर जब किया गया number of RTPCR positive cases से, तो यहाँ पे मतलब एक तरह से हम देख सकते हैं कि number of those who were infected as per their antibody profile, तो उनके साथ एक तरह से कंपेरिजन किया गया। तो यहाँ पे पाया गया कि अगर हम लोग अज्यूम करते हैं कि 50 लाख, ठीक है, that is 25% as per this survey एक तरह से देखा गया कि इन्फेक्टेड होते हैं, तो इसको अगर आप आरटीपीसीआर टेस्ट जो कि यहाँ पे 1 लाख के आसपास होता है उससे कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे एक तरह से अपीयर हो रहा है कि आरटीपीसीआर ने सिर्फ वन इन फिफ्टी को ही एक तरह से पाया कि इन्फेक्टेड बाय वायरस हैं। तो इस कारण से हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो Delhi गवर्नमेंट का क्लेम किया जा रहा है कि उन्होंने वायरस के स्प्रेड को एक तरह से कंटेन कर लिया है, तो यहाँ पे उनके ही क्लेम को अंडरमाइन करने का काम कर रहा है, क्योंकि आरटीपीसीआर का ही कहने की, कहने का क्या मतलब हो गया कि यहाँ पे हम लोगों ने जो सेरोलॉजिकल सर्वे किया उसमें हम लोग देख रहे हैं कि ज़्यादा नंबर है पर आरटीपीसीआर टेस्ट है तो कम ही पता चल रहा है। तो एक तरह से यहाँ पे भी एक, एक तरह का Question मार्क उठ गया, क्योंकि एक साइजेबल प्रोपोर्शन ऐसे लोग हैं जो कोरोना वायरस से संक्रमित हैं पर ऑब्वियसली उनका, उनका सिम्टम शो नहीं हो रहा और वो सामने भी नहीं आ रहे, पर वही है कि फिर उनका भी इलाज नहीं हो पा रहा। तो एक तरह से यहाँ पे Delhi गवर्नमेंट को ही अंडरमाइन करने का, इन्हीं का सर्वे इन्हीं को अंडरमाइन करने का काम कर गया। तो इसी के ऊपर में अब आगे देख सकते हैं कि आखिर कितना रिलायबल है सेरोलॉजिकल सर्वे, तो इसी के बारे में पूछा गया है। तो आप देख सकते हैं कि यह एक रूटीन होता है एपिडेमियोलॉजी का कि यहाँ पे मतलब एंटीबॉडी टेस्ट को डिप्लॉय किया जाता है जिससे डिजीज़ के प्रिवेलेंस को एक तरह से चेक किया जाए, ठीक है। और यहाँ पे भी इसलिए डिप्लॉय किया गया जिससे कोरोना वायरस का जो स्प्रेड है और उसका ग्लोबल नेचर है एक पर्टिकुलर डिजीज़ का, उसको एक तरह से देखा जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है यह, यह चीज़, तो इसीलिए स्प्रेड को देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ के साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग जानते हैं कि एंटीबॉडी का जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम आ गया हुआ है। अब इसके अलावा बताया जा रहा है कि जो सेरोलॉजिकल सर्वे है ये बेसिकली एरर्स को रूल आउट करने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। साथ के साथ अगर कहीं ऐसा होता है कि इनअप्रोप्रिएट सैंपल इस्तेमाल किया गया, जिसके कारण हम लोग देख सकते हैं कि आ, मतलब ये रिप्रेजेंट करता है कि अब पॉपुलेशन बिन चोजन वो, वो एक तरह से उनको ही दिखाता है कि वो इनअप्रोप्रिएट सैंपल हैं और गलत यहाँ पे डेटा हमारे पास आ जाता है। तो इसी को चेक करने के लिए ये जो है सेरोलॉजिकल सर्वे वगैरह को इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक तरह से यही सारी चीज़ें जो इस तरह की प्रॉब्लम है या एक तरह से हिंडर किया था इनिशियली जब आईसीएमआर का देखा था कि चाइना से उन्होंने मैन्युफैक्चर्ड एंटीबॉडी किट्स को मंगाया था, तो उस टाइम पे इसको बैन कर दिया गया था। बैन इसलिए कर दिया गया था क्योंकि हम लोग सही डेटा हम लोग को नहीं मिल पा रहा था। तो ये भी पॉइंट आ गया। तो यहाँ तक आप समझ सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि रिलायबल नहीं है, रिलायबल होता है, पर वही है कि इसको 100% ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। और इसके बाद इन्होंने एंड में वही बताया है कि जो आईसीएमआर ने, अब अगर देखिएगा तो आईसीएमआर ने अभी तक मई में जो सेरो Sero-survey करवाया था पूरे इंडिया में, अब देख सकते हैं कि 0.73 पॉपुलेशन को बताया गया था जिनको 63 सर्वे डिस्ट्रिक्ट में पाया गया था कि इन्फेक्टेड हैं, और इनका टोटल नंबर जो सात या आठ आठ लाख के आसपास बनता था। तो वही है कि COVID-19 के केस में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे रिलायबिलिटी इस पर्टिकुलर सर्वे का काफ़ी ज़्यादा एक तरह से क्वेश्चनेबल हो जाता है, क्योंकि एक नेसेंट साइंस है अभी, और हम लोगों ने अभी हाल फिलहाल में ही ये कवच एलिसा टेस्ट जो है वो बनाया है, तो इसलिए अभी नेसेंट साइंस है, तो इसलिए हंड्रेड परसेंट इसको बिलीव नहीं किया जा सकता। पर अगर इस डेटा को ध्यान में रखेंगे तो ऑब्वियसली एक मतलब खतरे की घंटी तो ज़रूर बज रही है, जिसके ऊपर ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमने तीनों एफ ए क्यूज़ को देख लिया। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन UPSC का जो जो ऑलरेडी आ चुका है, 2018 का ये क्वेश्चन है। तो आप लोग इसको प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, पॉज करिए वीडियो को और इसका इसका जो आंसर है आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को रैप अप करते हैं। तो आज का जो मेरा सेशन था इंटरव्यू का वो का, काफ़ी बढ़िया रहा, काफ़ी अच्छी चीज़ें सीखने को मिली। और मैं अभी इसलिए ये सारे सेशंस को अटेंड भी कर रहा हूँ क्योंकि फ्यूचर में अगर ज़रूरत पड़ा तो ऑब्वियसली मेरे पास कुछ कंटेंट होना चाहिए जिसको मैं यूज़ करके आपको बता सकूँ, आपको भी सिखा सकूँ ये सारी चीज़ें। तो यही रीज़न है कि मैं भी अटेंड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे भी सीखना है अभी, और अभी भी मैं अगर देखिएगा तो मैं भी सीखने के फेज़ में हूँ, जब तक फाइनल कुछ चीज़ ना हो जाए तब तक कहा नहीं जा सकता, ठीक है। तो इसी रीज़न से मैं देख रहा हूँ। और मैंने बहुत, मुझे अगर देखिएगा तो बहुत सारे लोगों ने अटेंड किया और वहाँ पे मैंने नोटिस किया कि जितने भी सीए के टॉपिक्स थे वो मैंने आपको ऑलरेडी कवर कराया हुआ है और मैंने खुद भी पढ़ा हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में मैंने बताया हुआ है, एनकाउंटर से रिलेटेड मैंने आपको पढ़ाया है, COVID-19 बहुत डिटेल में है, इंडिया नेपाल वहाँ पे उन्होंने क्वेश्चंस पूछे, मैंने सारे आंसर्स किए। फिर चाइना इंडिया चाइना से रिलेटेड क्वेश्चन था, बिहार का वहाँ पे वहाँ पे एंगल वगैरह था, तो वो सब चीज़ें मैं ईजिली टैकल कर पाया क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया भी है और उसके अलावा मेरी खुद की क्लैरिटी भी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं, यही रीज़न होता है। मैं हर बार बोलता हूँ, सब लोग जब इंटरव्यू आता है या फिर जब मेन्स आता है तब न्यूज़पेपर लेके बैठते हैं। अगर आप पहले से पढ़ रहे होगे तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ना। अगर आप देखते आओगे रेगुलरली तो आपके पास इतना सारा डायमेंशन होगा कि आप खुद ही इमेजिन नहीं कर सकते। तो चलिए अब इस वीडियो को रैप अप करते हैं क्योंकि ऑलरेडी 50 मिनट का हो चुका है। तो अब चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और ये तुरंत ही आ जाएगा, ये वीडियो अपलोड होगा, फिर उसके बाद मैं सेकेंड वीडियो पे लग जाऊँगा। So thank you so much for watching.